इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्टार्पेस के शादी मुबारक शो के बारे में अगर आपने सब कुछ डिटेल्स से जानना है तो बीना स्किप करें वीडियो को पूरा देखिए तो गए शादी मुबारक जो शो है जब महराष्टा में शोट रुखा था तो इसका भी रुखा था तो इसके एपिसोड वगयरा एर होने बंद हो गए थे वो इसलिए हुए थे इसका शोट की जो लोकेशन है वो चेंज नहीं करी गए थी तो जब बाकी सारे शोट की चेंज कर दी गई थी इस शो की क्यों नहीं करी गई थी उसका रिजन ये था मानव गोहिल जो की शो में में लिड पले करते हैं उनको कोरोना वाइरस हो गया था COVID-19 positive वो हो गए थे इसके कारण उन्होंने शो से ले लिया था break और recovery वगएरा उनकी चल रही थी तो तब तक शो के episodes भी उनके पास नहीं थे दिखाने को चैनल पे तो पांडया store वगएरा का जो time slot change किया था वो आप सबको पता ही है तो ये थी backstory अगर आपको नहीं पताती तो इस करके अभी तक जो है शो का shoot continue नहीं हुआ था लेकिन अब मानब गोहिल जो है उनकी COVID-19 जो उनको हुआ था वो recover हो चुके पूरी तरह से अब कली मैंने वीडियो बना के डाला था इस पे कुछ update दिया था कि शादी मुबारक continue होगा या फिर नहीं होगा तो मानब गोहिल ने बताया था बोला था पहले कि show continue हो सकता है resume हो सकता है chances है shooting resume होने के because वो recover हो चुके हैं और इस lockdown के बाद शायद continue करें तो कल ये मैंने आपको वीडियो में बताया था लेकिन हमारे पास बस ये अपडेट था कि मानब गोहिल ने ये बोला था कोई confirmation नहीं थी तो अब जो है final confirmation लेके मैं आ चुका हूँ final confirmation ये है कि unfortunately शादी मुबारक show offer जा रहा है I mean जा रहा है नहीं already offer हो गया star plus ने जहां पे इसके episodes दिखाना बंद किये थे जहां पे इनके episodes खतम हो गए थे टीवी पराना वहीं पर show stop हो गया अब इसकी जो continue shooting है उसको continue नहीं करी जाएगी ये star plus ने decision ले लिया है already पांडे श्टोर और गयरा को जहां पे time इसके time पे लगाया था तो वो अच्छे TRP ला रहे हैं और दूसरे भी कई shows लाने वाले हैं star plus और उन्होंने decision ले लिया है शादी मुवारा को continue ना करने का वैसे तो मानव गोही लब recover भी हो गए थे और वो continue कर सकते थे shoot इसकी shoot location और गयरा कहीं और करके लेकिन star plus ने यही decide किया कि शादी मुवारा को बंद कर देंगे तो अब ऐसे ही abruptly यानि की बीच में ही बंद हो गया है ये show continue नहीं होगी इसकी shooting वैसे तो उनकी जो story थी उसमें काफी यादा और offer करने को था audience को बहुत कुछ दिखाना था उन्होंने लेकिन अब नहीं हो पाएगा because COVID-19 के कारण एक और show जो है वो बंद हो गया जिसका पूरा एक main कारण सिरफ COVID-19 है माना को इलको COVID-19 हुआ और उसके कारण अब show जो है वाला कि अब वो recover हो चुके हैं लेकिन star plus ने decide कर लिया कि वो इस show के साथ move forward नहीं कर रहे हैं और ये show offer जा रहा है actors ने confirm कर दिया है अब कि ये show आगे नहीं हो रहा आगे नहीं बढ़ रहा इसकी जो shoot है उसको resume नहीं किया जाएगा तो जो भी fans है इस show के जो hope लगा कर बैठेते की वापस आएगा काफी बुरी news है आपके लिए show को abruptly बंद किया जा रहा है star plus की तरफ से तो मानव गोईल जो की कुछ दिन पहले कह रहे थे की show को resume होगा उनको लगता था की होगा तो मैंने कल भी वीडियो में बताया था कि ये मारे बास कुछ confirmation नहीं है because actor ने बोला है लेकिन ये सब की जादा knowledge channel को या फिर producers को होती है कि show आगे बढ़ेगा है नहीं anyways star plus ने हमने decision ले लिया है और आप सब को पता चल गया है also गल के वीडियो में मैंने आपको बताई बोला था कि ये कह रहे थे कि जब Mumbai का shoot Mumbai में lockdown खतम हो जागा तो continue होगा तो मैंने बोला ही था कि lockdown जब उच खतम होगा तो हमें नहीं पता lockdown कब खतम होगा इसी करके काफी doubtful situation थी because Mumbai का lockdown खतम होगा तब तक channel वेट नहीं कर सकता कि कब lockdown खतम होगा कब इसको air करें तब तक हो काफी नए shows और जो उनके planned है वो ले आएंगे तो ऐसा ही होता है हमारे इंडियन टीवी इंडस्ट्री में तो यही है तो guys आपकी क्या रहा है इस पर comment section मुझे ज़रूर बताइएगा share कर दीजे सारे शादियो वारक fans के साथ सब को पता चल जाए सब को तक information पहुंच जाए लाइक कर दीजे वीडियो को कुछ info मिली हो तो ऐसे ही latest tv shows news के लिए जो कि मैं रोज डालता हूँ also star plus पे जो भी latest updates होंगे सब के लिए चैनल को कर दीजे subscribe साथ में जो बेले कहना उसको दबा दी फिलाल के वीडियो में इतना ही मिलते हैं नए वीडियो में अभी के लिए चलता हूँ good bye